अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो जी आज की हमारी रेसिपी है बहुत ज़्यादा मज़ेदार दावतों ki jaan। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी dum ke qeema ki recipe, वो भी मेरे स्टाइल में। तो चलें अपनी रेसिपी करते हैं शुरू।
Dum ka Qeema बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, यहाँ पे मैंने लिया है 500 ग्राम बीफ का कीमा। ये मशीन का कीमा है। अगर आपको मशीन का कीमा नहीं मिल रहा तो आप हाथ वाला कीमा ला के उसको घर पे एक दफ़ा चॉपर में चला लें। अब हम कर लेते हैं इसकी मैरिनेशन। यहाँ पे मैं इसमें ऐड करूँगी 1 टेबल स्पून भर के Ginger garlic paste, और अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी स्पाइसेस। यहाँ पे मैंने लिया है 1 tbsp red chilli powder, half teaspoon, तकरीबन हाफ़ टी स्पून की जितनी मुझे यहाँ पे लेनी है हल्दी, Haldee powder, 1 teaspoon Dhaniya powder, half teaspoon Garam masala, और सॉल्ट मैंने यहाँ पे लिया है हाफ़ टी स्पून। बाकी आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी ले सकते हैं क्योंकि इसके अंदर पैकेट का मसाला भी ऐड होगा। यहाँ पे मैंने लिया है 1 टीस्पून जायफल और जावित्री का पाउडर, 1 टीस्पून से थोड़ा सा कम है। बाकी मैं क्वांटिटी जो है स्क्रीन पे मेंशन कर दूँगी। और यहाँ पे मैंने लिया है 1 टीस्पून Zeera powder, और ये है tikka Seekh kabab masala। यहाँ पे मैंने ये ऐड किया है 3 टेबल स्पून। ये आप देख सकते हैं, आप किसी भी अच्छे ब्रांड का ले लें, इससे टेस्ट बहुत इन्हेंस होगा। ये इस रेसिपी का की इंग्रेडिएंट है। और अब मुझे यहाँ पे लेना है 1 कप कर्ड Dahi। अच्छा, Dahi हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है और हमने इसके अंदर Dahi ऐड कर देना है और सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है कीमे में कि एक बहुत अच्छा सा इसका बैटर तैयार हो जाए। आप अच्छे से विस्क की हेल्प से या आप स्पून की हेल्प से, स्पैचुला की हेल्प से इसको सब अच्छे से मिक्स कर लें। अच्छा, अगर आप लोग मतलब फ़ौरन ही बनाना चाहते हैं तो आप लोग इसके अंदर कच्चा पपीता ऐड करें। अगर आप लोगों के पास टाइम है तो आप कच्चा पपीता स्किप करके 4 से 5 घंटे का इसको Marination दें तो ये बहुत मज़ेदार बनता है। अगर आपको जल्दी है तो आप कच्चा पपीता 1 टीस्पून ऐड कर दें। यहाँ पे ये अच्छे से हो रहा है मिक्स। बहुत मज़े की रेसिपी बनती है, मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद है। आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करनी है ये रेसिपी, ये बहुत अच्छी बनती है। कुछ लोग बीफ नहीं खाते तो आप इसको चिकन के कीमे में भी ट्राई कर सकते हैं, रिज़ल्ट सेम होगा, लेकिन बीफ में ज़्यादा टेस्ट आता है। यहाँ पे कीमा अच्छे से हो गया है मिक्स और अब आपने इसको किसी डिश में रख कर फ्रिज में रख देना है Marination के लिए। मेरे पास जो जिसमें मैंने ये, अ, बैटर तैयार किया है, ये मेरे पास एयर टाइट है, तो मैं इसको कवर करके रख दूँगी 4 घंटे के लिए।
यहाँ पे तकरीबन चार घंटे हो गए हैं कीमे को Marinate किए हुए और अब मैं कीमे को करूँगी यहाँ पे रेडी। यहाँ पे मैंने लिया है एक पॉट, इसके अंदर मैं ऐड करूँगी half cup oil. Oil add करने के बाद मैं ऑयल को करूँगी अच्छे से यहाँ पे गरम। अब मैं चेक कर लेती हूँ ऑयल की हीट यहाँ पे गर्म हो गई है या नहीं। ऑयल यहाँ पे ऑलमोस्ट गर्म हो गया है और अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी स्लाइस की हुई एक प्याज। मैंने एक प्याज लेके उसको बारीक सा स्लाइस कर लिया था, मीडियम साइज़ की अब एक प्याज ले लें और उसको आप ऑयल में ऐड कर दें। और इसको हमने करना है गोल्डन ब्राउन, जैसे हम कोरमे के लिए प्याज करते हैं वैसे ही हमें ये वाली प्याज करनी है। और अब इसको हम यहाँ पे होने देंगे फ्राई अच्छे से जब तक हमारी गोल्डन ब्राउन हो जाती है प्याज। यहाँ पे प्याज हो गई है गोल्डन ब्राउन, इसको हम थोड़ा सा और करेंगे, थोड़ी थोड़ी सी रह गई है। इक्वली जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो हम इसको निकाल लेंगे, इसका सारा ऑयल निकाल के प्याज को हम अलग कर लेंगे। अच्छे से आपने करना है इसको फ्राई। जैसे हम बेसिकली कोरमे के लिए प्याज को फ्राई करते हैं और फिर हम निकालते हैं, वैसे ही हमने इसमें भी प्याज को फ्राई करके और फिर निकालना है। यहाँ पे अब हम प्याज को निकाल के रख देंगे एक साइड पे। अच्छे से आपने इसका सारा ऑयल निकाल के प्याज को अलग कर लेना है। यहाँ पे ऑलमोस्ट सारी प्याज मैंने निकाल के एक प्लेट में रख दी है ठंडी करने के लिए। और ये अब कीमा मैंने निकाल लिया है फ्रिज से बाहर और अब मैं कीमा ऐड कर दूँगी इस ऑयल के अंदर। आप लोग बहुत ध्यान से डालिए क्योंकि हमने इसके अंदर अभी प्याज फ्राई करी है तो ऑयल गर्म है, तो बहुत आराम से हमने इसके अंदर ऐड कर देना है ये तमाम कीमा। अच्छे से आप पूरी डिश से कीमे को सही से, कोई मसाला वगैरह कहीं रह ना जाए तो इसको आपने अच्छे से निकालना है फ्रिज से और फिर इसको मिक्स करना है एंड then इसको आपने इस ऑयल के अंदर ऐड कर देना है। और अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ताकि ऑयल इक्वली कीमे में मिक्स हो जाए। और फिर अब इसको हम इसको ढक के पकाएंगे। यहाँ पे आपने अच्छे से इसके अंदर चम्मच चलाना है। और एक साइड पे मैंने यहाँ पे कोयले को रख दिया है गर्म होने के लिए, क्योंकि हम एंड में इसके अंदर कोयले का जो है वो स्मोक देंगे। तो आपने एक कोयले का टुकड़ा लेना है, उसको स्टोव पे रख देना है गर्म होने के लिए। बस अब यहाँ पे ये हो गया है मिक्स और अब हम इसको जो है ढक के पकाएंगे। यहाँ पे मैंने हाई फ्लेम पे फाइव मिनट्स को कुक करा है और अब दही ने अपना पानी छोड़ दिया है, तो अब इसको मैं ढक के पकाऊंगी तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। कि आपको पता है कीमा बहुत ईज़िली कुक हो जाता है, तो इसको अब हम कर देते हैं कवर और फिर मिलते हैं आपसे पंद्रह मिनट बाद।
यहाँ पे जो प्याज फ्राई करी थी उसको मैं अच्छे से जो है थोड़ा सा तोड़ लूँगी, ज़्यादा नहीं, आप थोड़ा सा तोड़िएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कीमे को पकते हुए तकरीबन 10 मिनट हो गए हैं और यहाँ पे दही ने अपना काफ़ी ज़्यादा पानी छोड़ दिया है। और अब हम इसको पकाएंगे हाई फ्लेम पे। और इसके अंदर अब मैं ऐड कर दूँगी प्याज जो हम लोगों ने बिल्कुल चूरा करके रखी है। एंड then इसको अब हम हाई फ्लेम पे इसका सारा पानी जो है ड्राई करेंगे। कीमे को कुक होते हुए तकरीबन 20 मिनट्स हो गए हैं और आप यहाँ देख सकते हैं कि सारा पानी जो है वो यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। दही का जितना पानी निकला था वो सब ड्राई हो गया है। और अब हम कीमे को हाई फ्लेम पे अच्छे से भूनेंगे 5 मिनट्स के लिए। आपने मुस्तकिल चम्मच चलाना है, चम्मच रोकना नहीं है वरना नीचे कीमा लग जाएगा। आपने अच्छे से इसको भूनना है एंड then हमारा कीमा हो जाएगा रेडी। बहुत आसान सी रेसिपी है, पहले मैरिनेशन कर दें, बस जब दिल चाहे निकालें, ऑयल में फ्राई करें और खा लें। बहुत आसान है ये। अच्छा, जो मैंने ये कीमा बनाया है ये है Dum Qeema और एक और बनता है कचरी कीमा। अगर आप लोगों को उसकी रेसिपी चाहिए तो मैं वो भी शेयर करूँगी। वो कीमा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, मतलब पता ही नहीं चलता कि वो हम कीमा खा रहे हैं। वो बहुत सॉफ्ट और मुलायम सा कीमा होता है, कचरी कीमा, ठीक है, वो भी बनता है। और ये है Dum Qeema, दोनों अलग-अलग रेसिपीज़ हैं। अच्छा जी, यहाँ पे बस कोई भी आप कांच की या स्टील की कोई छोटी सी पॉट सी या प्याली सी ले लें। उसके अंदर मैंने यहाँ पे कोयले का जो है पीस मैंने गरम करा था वो रख दिया है। और इसके ऊपर मैं थोड़े से कीमे का ही ऑयल ऐड करूँगी, आपने नॉर्मल ऑयल ऐड नहीं करना। उससे क्या है कि ऑयल, कच्चे ऑयल की ना स्मेल आ जाती है कीमे में। तो कीमे का जो ऑयल था थोड़ा सा मैंने निकाल लिया था, तो मैं वही ऐड कर दूँगी। और फिर इसको हम देंगे स्मोक। एंड then यहाँ पे हो गया है हमारा मज़ेदार सा Dum Qeema ready. और अब इसको कर लेती हूँ डिश आउट। और हम यहाँ से यहाँ पे अब गार्निश करेंगे प्याज और कुछ हरा धनिया, पुदीना, हरा धनिया नहीं, पुदीना, प्याज और हरी मिर्चों से, ताकि दिखने में बहुत अच्छा लगे। और ये है मेरे कीमे की फ़ाइनल लुक। आप देख सकते हैं कितना मज़ेदार बना है। आप इसको रोटी के साथ सर्व करें, आप इसको पूरी के साथ सर्व करें, आप इसको पराठों के साथ सर्व करें, बहुत ज़बरदस्त बनता है। ये दावतों की जान है। आप लोगों ने ज़रूरी रेसिपी ट्राई करनी है और मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर अपने डीएम करने हैं। अगर आप लोगों ने ये रेसिपी ट्राई की है तो मैं इंशाअल्लाह अपनी वीडियोस में आप लोगों की पोस्ट ऐड करूँगी। तो अब चाहती हूँ आप लोगों से इजाज़त, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।